कर्नाटक के वैज्ञानिकों ने एक ऐसी फोटोन मशीन बनाई है जिसमें फूंक मारते ही 2 मिनट में कैंसर का पता चल जाता है। मुंह के कैंसर के अलावा महिलाओं में होने वाले गर्भाशय कैंसर, मधुमेह और तनाव के बारे में ये मशीन जानकारी देती है। राज्य के 3 अस्पतालों में मशीन की जांच भी हो चुकी है। 200 से ज्यादा मरीजों की बीमारी के बारे में मशीन ने प्रारंभिक स्टेज पर ही बता दिया। इस मशीन का बंगलूरू में चल रहे फार्मा सम्मेलन में प्रदर्शन किया जा रहा है। कर्नाटक के मणिपाल एकेडमी ऑफ हायर एजुकेशन के परमाणु और आणविक भौतिकी विभागाध्यक्ष डॉक्टर संतोष चिंदांगिल ने बताया कि इंसान के सलाइवा यानी थूक में 500 से भी ज्यादा फोटोन युक्त तत्व मौजूद होते हैं। उनकी फोटोन मशीन इन्हीं तत्वों की रीडिंग करते हुए अंकों के आधार पर बीमारी की मौजूदगी या गैर मौजूदगी की पुष्टि करती है। बजट में सरकार ने दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना आयुष्मान भारत की घोषणा की थी। साथ ही कहा था कि सरकार 2022 तक 1.5 लाख हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर स्थापित करेगी। इन सेंटर पर दांतों से लेकर कैंसर तक की जांच की जाएगी। यहाँ 5 तरह का कैंसर और हाइपरटेंशन जैसी गंभीर बीमारियों का उपचार किया जाएगा। वैज्ञानिकों का कहना है कि उनकी ये मशीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहल को कम समय और लागत में सफल बना सकता है।
देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें।